Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा, हाल ही में आईएमएफ ने अपना जो नया चीफ इकोनॉमिस्ट है उनको अपॉइंट कर दिया है। ये हैं पियरे ओलिवर गोरिंचास, तो ये फ्रांस के हैं और इस पे आर्टिकल भी है। यह आर्टिकल न्यूज 18 का है। Pierre Olivier Gourinchas IMF new chief economist who will replace Gita Gopinath. तो फाइनली गीता गोपीनाथ जो कि इंडियन ओरिजिन से हैं, इंडिया से ये बिलोंग करती हैं और ये चीफ इकोनॉमिस्ट रही हैं आईएमएफ की। अब इनको जो है अपना पद छोड़ना पड़ेगा और जो फ्रांस ओरिजिन के हैं पियरे ओलिवर गोरिंचास, ये होंगे नई चीफ इकोनॉमिस्ट। तो क्या गीता गोपीनाथ आईएमएफ छोड़ रही है? देखिए ऐसा नहीं है, इनको, इनको आईएमएफ में जो डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर की पोस्ट है वो यहाँ पे प्रोवाइड करी जाएगी। तो इनका जो है फाइनली अब प्रमोशन हो रहा है और अब आईएमएफ के न्यू चीफ इकोनॉमिस्ट जो है पियरे ओलिवर गोरिंचास होंगे। लेकिन और अगर आप पास कुछ दिनों में देखोगे तो आईएमएफ जो है काफी हद तक न्यूज पे रहा है, क्योंकि जिस तरीके का पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस हमको देखने को मिला है, श्रीलंका भी अपने आप को बहुत जल्द बैंकरप्ट घोषित कर सकता है। श्रीलंका ने अनाउंस कर दिया है, क्योंकि इन दोनों देश की अगर आप इकोनॉमी देखोगे तो ये घिसटती जा रही है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है जब किसी भी देश में इकोनॉमिक क्राइसिस आता है तो वो आईएमएफ को ही क्यों याद करता है? वो देश आईएमएफ से ही क्यों उम्मीद लगाए बैठा रहता है कि आईएमएफ हमको जो है लोन प्रोवाइड करेगा, जिससे, जिससे हमारे देश में जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है वो वापस से आ जाएगी। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो के अंत तक मिल जाएगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज के थ्रू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या है, ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है लॉग इन कर सकते हो। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे यहाँ पे एक बहुत ही आसान सवाल पूछूंगा, Which is the first country in world get loan from IMF? तो आईएमएफ ने सबसे पहला लोन किस देश को दिया था? ऑप्शन है इंडिया, यूएसए, फ्रांस, जर्मनी। तो सही उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और वीडियो के अंत में मैं आपको आंसर दूंगा ही। Now first of all location देख लो कि आईएमएफ एक्चुअली में है कहां पे। तो आईएमएफ की जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है यूनाइटेड नेशंस और यूएसए में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा International Monetary Fund का वॉशिंगटन डीसी में। और ये आप लोकेशन देख सकते हो, वॉशिंगटन डीसी में आपको आईएमएफ का हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसके अलावा वॉशिंगटन डीसी में ही आपको वर्ल्ड बैंक का भी हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और आईएमएफ को एस्टेब्लिश किया गया था 1944 में, क्योंकि 1933 में एक ग्रेट डिप्रेशन आया था। उसके बाद यह अनाउंस किया गया कि एक ऐसा फंड बनाया जाएगा जो इंटरनेशनल लेवल पे कंट्रीज को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा और एक ऐसा इमरजेंसी फंड बनाया जाएगा जिससे मान लो कोई भी देश में क्राइसिस आता है, कोई भी देश में कोई संकट आता है, तो उस समय आईएमएफ जो है लोन प्रोवाइड कर सकता है। इसको इनिशियली 1944 में फॉर्म्ड किया गया था और 27 दिसंबर 1945 में इसने अपना वर्क स्टार्ट कर दिया था। इसको ब्रिटेन वुड कॉन्फ्रेंस के अंडर में फॉर्म किया गया था और ये आइडिया था हैरी डेक्स्टर वाइट और जॉन मैनार्ड नाइस का। और ये बेसिकली जॉन मैनार्ड नाइस तो इंग्लिश इकोनॉमिस्ट थे और हैरी डेक्स्टर जो है ये यूएस ट्रेजर डिपार्टमेंट के हेड रहे हैं। इन्हीं का आइडिया था कि आईएमएफ को फॉर्म करना चाहिए। और अगर आप मेंबरशिप देखोगे तो 44 मेंबर्स रहे हैं फाउंडिंग स्टेज पे, लेकिन प्रेजेंटली 119 देश मेंबर हैं आईएमएफ के और इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है यूनाइटेड नेशंस और मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टीना जॉर्जिएवा। और अभी के लिए चीफ इकोनॉमिस्ट गीता गोपीनाथ ही हैं, लेकिन बहुत ही जल्द गीता गोपीनाथ जो है चेंज हो जाएंगी। गीता गोपीनाथ पहली वुमेन रही हैं जो आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट बनी थी और अब ये बनेंगी फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर। तो जेफरी ओकोमाटा, ये आप देख सकते हो इमेज पे, तो जेफरी ओकोमाटा जो है ये फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर रहे हैं, लेकिन अब इनका पद जो है गीता गोपीनाथ ले लेंगी और गीता गोपीनाथ बनेंगी फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर। और अगर आप आईएमएफ में देखोगे तो आपको चार डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर जो है देखने को मिलते हैं। जैसे आरबीआई में हमको चार डिप्टी गवर्नर देखने को मिलते हैं, वैसे ही सेम आईएमएफ में भी आपको चार डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर देखने को मिलेंगे। और जो नए चीफ इकोनॉमिस्ट हैं ये बेसिकली अभी यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में वर्क करते हैं इंटरनेशनल बिजनेस और पॉलिसीज के लिए, लेकिन अब ये बहुत ही जल्द आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट होंगे। अभी ये कुछ समय के लिए पार्ट टाइम जॉब करेंगे, उसके बाद फर्स्ट अप्रैल से इनको फुल टाइम कर दिया जाएगा। अब लास्ट हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि आईएमएफ कैसे किसी देश को यहाँ पे पैसा प्रोवाइड करता है। देखो मेनली होता क्या है, आईएमएफ मेनली पैसा कहाँ से कमाता है, तो जो कंट्रीज हैं वो पे करती हैं आईएमएफ को। अब मान लो आईएमएफ की अगर आपने मेंबरशिप ली है, किसी देश कोई मेंबरशिप लेता है तो उसको यहाँ पे पैसा देना होता है, मतलब एक कैपिटल सब्सक्रिप्शन देना होता है जिसको कोटा कहा जाता है। उसके बाद एक कंट्री जो है मेंबर बन जाता है आईएमएफ का। जितने भी मेंबर्स हैं आईएमएफ के उनको एक कोटा दिया जाता है, उनकी इकोनॉमी के हिसाब से, उनकी जो वर्ल्ड इकोनॉमी में जो पोजीशन है उस देश की, उसके हिसाब से उनको एक कोटा असाइन किया जाता है कि आपको इतना पैसा जो है यहाँ पे देना होगा। लेकिन जब अगर मान लो कोई फाइनेंशियली डिफिकल्टी आती है तो वो देश आईएमएफ से जो है यहाँ पे पैसा बोरो कर सकते हैं। लेकिन आईएमएफ की भी एक लिमिट होती है, आपकी देश की इकोनॉमी के हिसाब से वो आपको जो है यहाँ पे पैसा प्रोवाइड करेगी। तो वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे। मैंने आपसे पूछा था कि पहला देश कौन सा था जिसने आईएमएफ से जो है लोन लिया था। तो आईएमएफ ने सबसे पहले किसको लोन दिया था, तो ये था फ्रांस। फ्रांस को करीब पांच करोड़ रुपए का लोन दिया गया था। और एज पर डेटा के हिसाब से अगर आप देखोगे तो यूक्रेन में काफी ज्यादा जो है आईएमएफ से लोन लिया हुआ है। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा आईएमएफ के बारे में, और अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।